सहिता के बीच मोहन सरकार एक बार फिर कर्ज लेने जा रही है जहां मोहन सरकार इस बार 5,000 करोड रुपए का कर्ज लेगी सरकार के इस फैसले का विपक्ष विरोध कर रहा है वही प्रदेश की डिप्रीसियम जग्दिश देवडा ने सरकार के फैसले पर सफाई दी है कुई बोलने के लिए कोई फ़िल गुद्दा भी नहीं और इस बात को अनेग बार हम ग्रान्सावा के फ्लोर पर भी बोल चुके हैं, और सारजेनिक तौर पर अजो बी करजा लेते हैं करजा समय पर चुकाते हैं करजा लेकर करने का काम सरकार करती है तालाब बनाती है सब डवलप्मेंट के काम करने के लिए सरकार करजा ले रही है सरकार करजा समय पे चुका रही है लोकसभा चनाव को लेकर घमासान जारी है और बीजेपी कॉंग्रेस एक दूसरे को निशाने पर ले रही है और इस दोरान नियोजेतीन से पूर्व मंतरी और कॉंग्रेस एता चोधरी राकेश सिंग चतुरवेदी ने बात्शित की जावरों ने कॉंग्रेस की जीत का दावा करते हुए बीजेपी सरकार पर निशाना साधा कॉंगरेस की है कॉंगरेस ने श्रीमान पूल सिंग बरिया जो विधायक ने भांडेर से उनको टिकेट दी है पूल सिंग बरिया यहीं के रहने वाले है मैं गाओ विजान सवाचेत्र के और एक जाने माने नेता हैं तो मैं समझता हूँ संध्याराय जो उनके सामने हैं वो पूर में सांसद रह चुकी हैं और उनका कारिकाल कोई भिंड के लिए अच्छा नहीं राधतिया के लिए मैं कई बार कहता हूँ तमाम चैनल्स पर मैंने कहा है कि चंबल एक्सप्रेस वे का क्या हुआ जो स्कूल वहरी के नाम से आपने कर दिया था सैने की स्कूल का क्या हुआ जो भिंड में खुलना चा इनी रोड है जिस पर ट्रैफिक बहुत है रोज एक्सिडेंट होते हैं लोग चिंते थे हैं अक्वार उठाके देखो तो रोज खड़ना है मिलती है कि दो-चार लोग मर गए क्या सांसद को यह बात को करके यह नहीं करना चाहिए था कि इसको सिक्स लेंड डिकलेर कराती अपने कारिकाल में इसका सुवारम कराती चंबल का पुल जून सी नवस्ता में है क्या उस पर एक दूसरा पुल में रुमान कराने का सिलानियास नहीं करा सकती थी इसलिए मैं मानता हूं कि उनका कारिकाल कोई अच्छा कारिकाल नहीं रहा है और दुर्ग में होने जा रहे और ऐसे युवाओं से युज हेटिंगी टीम बातचीत करने पहुँची, क्या है उनके मुद्दे, क्या सोचते हैं वो, आए दिखाते हैं आपको और दुर्ग लोक साभे में करीब 53,000 युवा पहली बार अपने मतों का प्रयोग करेंगे, अपना वोट देंगे यह युवा खड़े हैं जो लगातार यहाँ पर शहर में रहते हैं और राजनीती को देख रहते हैं और आब यह वोट देने जा रहे हैं क्या मुद्दे होंगे इनकी सिध्य निसे बातचीत करते हैं देखे पहली बार आप वोट देंगे किस तरह के मुद्दे होंगे आपके पहली बार मैं वोट दे रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि जो जीते जो सरकार बने वो सिख्षा और स्वास्थ पे ज़्यादा फोकस करे और शिख्छा जो मेन है तो शिख्छा पर भी बात किया जाएगा और सरकार ऐसी होने चीए जो सब परपस पर लेके चले और सब पर बात करें अब क्या सोचती हूं कि जैसे पी हम वोड देने जादे तो यह कास्ट वगरा देखके उसे हटकी वोड देना चाहिए और सेकंड चीज की स्वास्त जैसे कि इन्होंने बोला स्वास्त और सीख्छा और जैसे कि हम लोग यह ज़ादा तर होम साइंस डिप स्टुडेंट होने की नाते आप क्या सोचते हैं सर मैं यह सोचती हूं कि मैं अच्छे से पढ़ाई करूँ और मुझे सरकार की तरफ से कोई मेरी काबिलियत के हिसाब से मुझे कोई जόब मिले और ताकि मैं उस पर और अच्छे से आगे बढ़ सकूँ मैं पहले बार अभी वोड़ दे रही हूँ और मैं चाहती हूँ कि मैं गाउं से हूँ और बहुत बच्चे जो गाउं में रहते हैं पढ़ने के इच्छुक रहते हैं लेकिन वो दूरी के कारण पढ़ नहीं पाते हैं इसलिए मैं चाहती हूँ कि कम दूरी में कॉलेज और इ देश का विकास करेगा वहीन करने ता होगा और सरकार जो भी बने सभी शित्रों पर ध्यान दिया जाए न्यूज एटीन चत्रसगर के लिए दुर्ग से मितले श्टाकुर। करेंट लगने की वज़े से मोर की मौत हुई और यह पूरा मामला सामने आया है मोर के 11 कवी के तार की चपेट में आने की वज़े से उसकी मौत हुई है और जुकि जो अन्शिकान शिंता जट्किए वो भी एक विशह है मोरों का या कई अन्य जानवरों का शिकार करने के और गर्याबन में स्कूल पर चोरों का धावा दरसल स्कूल में चोरी करने की एक नाकाम कोशिश का मामला सामने आया है CCTV में चोरी की वारदात भी कैद हो गई है शास्तकिया हायर सेकेंडरी स्कूल बोरीत का ये मामला बताया जा रहा है तो वहीं बलदा बाजार में स्कूल में हंगामा देखने को मिला और समाजिक तत्वों ने जम कर उपद्रव मचाया और यहां तक कि छात्रों के उत्तर पुस्तिकाएं भी फाड़ कर फरार हो गए क्लास रूम में लगे हुए पंकों को जोड़ दाला भाटा पारा के ग्राम रोहरा हाई स्कूल का ये पूरा मामला है शिक्षकों ने ग्रामेंड धानक शेत्र में मामला दर्ज कराया है पुलिस ने प्रकरन दर्ज कर लिया है पस्वीर आप देखिए किस तरह से और विवस्ता पहला कर भागे यहां से और ये जो पूरा मामला है इस पर क्या कुछ कारवाई की जाती है ये देखने का विशे होगा और देखकर के लग रहा है कि काफी देर तक ये हंगामा हुआ है देखे पूरे स्कूल के परचे ही परचे नजर आ रहे हैं और बुरान बुर में अशे के खिलाफ पुलिस के बड़ी कारवाई एक हक नार्क शेतर में पुलिस ने चापा मार कर लाखों के अवैच शराब को जब्त किया महुआ लाहन से भरे टैंक को भी नश्ट किया गया है दो आरोपियों को गिरफतार किया गया है यह तस्वीर आपको दिखा रहे हैं महुआ लाहन जो कि नश्ट किया गया है और साथी जो दो आरोपी यहां पर मौजूद थे जो बना रहे थे अवैच तरीके से शराब उन्हें भी गिरफतार किया गया है शाजापूर में अवैद शराब पर शिकंजा कसा गया अवैद शराब से भरा कंटेनर पकड़ा गया है और आखो बतादें कि शराब की एक हजार पेटियां यहां से जट की गई हैं पोलिस ने दो तसकरों को भी पकड़ा है चुनाब से पहले पुलिस पुलिटरस एक्शन में जो कि अब मौडल कोड अफ कंड़क लागू है और शराब या कोई भी अवैद तरीके से कैश या कुछ भी ऐसी चीज़ जो चुनाब को प्रभावित कर सकती है यहां पुलिस प्रशासन के जिम्मदारी है कि इस तरह के जो मामले हैं उन पर नकिल कर सी जा सके और यह काम्याबी यहां प्रशाज पुलिस पुलिस के हाँ और इसके साथ इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही आप देखते रहें न्यूज़े टीम